जय श्री राम स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक इम्पोर्टेंट Theorem का Proof. सो, ये Ring Theory का एक इम्पोर्टेंट Theorem है। ये जो क्वेश्चन दे रखा है, ये जो Theorem दे रखा है, सो देखिए इस टाइप से भी और एक Theorem है, सो मैं इसको बता दूंगा, उसका मैंने एक अलग सा वीडियो बनाया है। तो इसमें देखिए क्या Theorem दे रखा है। Given any ring R, prove that the intersection of an arbitrary collection of subring of R is also a subring of R. ये जो रिंग का कलेक्शन ऑफ subring, सभी subring का कलेक्शन का intersection जो है वो क्या होना चाहिए, एक subring होना चाहिए। ये जो क्वेश्चन है, अभी रिसेंटली मेरा एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि ये जो Theorem है इसको Proof करके आप बताओ। सो मैं उनके लिए ये Theorem खास कर बना रहा हूँ। सो देखिए इसमें ये जो Theorem है इसमें आपको रखा है ये जो कलेक्शन ऑफ subring है उसका intersection को Proof करना है कि ये subring है। सो इसी टाइप से और एक भी आपको Theorem मिल जाएगा जिसमें आपको पूछा गया होगा कि दो subring का intersection आप बताओ कि ये जो दो subring का कोई भी एक subring, दो subring है रिंग आर का, सो उनका जो intersection है वो subring होना चाहिए। सो ये आपको Proof करना है। सो इसका ही मैंने एक अलग सा एक वीडियो बनाया था, सो उसको भी आप मेरे चैनल प्लेलिस्ट पर वॉच कर सकते हो। सो इसमें देखिए ये जो n, n number of subring का, रिंग आर का जो n number of subring है उनका जो intersection है उसको आपको Proof करना है कि ये subring है। सो इसको चलिए इसका जो Proof है उसको स्टार्ट करते हैं। Suppose R is a arbitrary ring. Suppose ये जो आर है, ये जो रिंग आर है, ये आपका कोई भी एक आर्बिट्रेरी रिंग है। सो अगेन हम एज्यूम करेंगे कि ये जो रिंग आर में बहुत सारे सबरिंग्स है जो कि n number of subring है, S one, S two up to S N, ये सभी सबरिंग्स है किसमें, रिंग आर में। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, जब हम Proof करते हैं कोई भी subring को, उसमें फर्स्ट हम चेक करते हैं ये आपका नॉन एम्प्टी होना चाहिए। सो नॉन एम्प्टी कैसे हम चेक करते हैं, सो उसमें सभी रिंग में सिंपली क्या करता है, ट्रिवियल रिंग एग्जिस्ट करता है, जीरो रिंग जो है वो एग्जिस्ट करता है। सो इसका जो intersection है, इस जो subring का जो कलेक्शन का जो intersection है उसमें भी वो trivial ring, zero ring exist करेगा। सो, अगर इस, ये जो intersection है ये नॉन एम्प्टी है, देन suppose कि एक्स वाई ये कोई भी एलिमेंट हो सकते हैं। सो एक्स वाई क्या करेगा, ये जो subring का जो intersection है इसमें बिलोंग करेगा। सो, अगर हम Proof कर देंगे कि X Y for X Y belongs to intersection I equal to one to n S I के लिए x minus y and x y belongs to intersection I equal to one to n S I, then ये जो आपका ये जो intersection का जो सेट है, सभी subring का जो intersection का जो सेट है, ये क्या हो जाएगा, आपका Proof हो जाएगा कि ये subring है। सो देखिए हम लेंगे कि x y belongs to intersection I equal to one to n S I and x minus y and x y Proof कर देंगे कि ये भी इसमें बिलोंग करता है। सो अगेन हम चेक करेंगे, अगर एक्स वाई हम लेंगे x y belongs to S one S two up to S n के लिए, सो इसका मतलब क्या है, एक्स वाई एस वन में बिलोंग करता है, एक्स वाई एस टू में बिलोंग करता है, x y up to S n में बिलोंग करता है। सो ये जो एस वन है, एस टू है, अप टू एस एन है, ये सभी एक subring है। सो अगर ये subring है, सो ये जो subring का जो कंडीशन है इसको भी सेटिस्फाई करेगा। So for x y belongs to S one, x minus y and x y ये बिलोंग्स टू एस वन होगा। Similarly x y belongs to S two के लिए x minus y and x y ये बिलोंग्स टू एस टू होगा। सो हम जनरली लिख सकते हैं सिंस ईच एस आई, सभी जो एस आई है is closed under subtraction and multiplication, सभी क्या है ये closed under subtraction and multiplication. So इसको हम इस टाइप से भी लिख सकते हैं x y x minus y belongs to intersection i equal to one to n S I. ये आपका क्या है, क्लोज्ड अंडर सब्सट्रैक्शन है। अगेन ये क्लोज्ड अंडर मल्टीप्लिकेशन है, सो इसको भी लिख सकते हैं x y belongs to intersection i equal to one to n S I. So हमने प्रूव कर दिया कि x y belongs to intersection i equal to one to n S I के लिए x minus y and x y ये दोनों बिलोंग करते हैं उसी में, intersection i equal to one to n S I में, इसका जो इंटरसेक्शन है उसमें बिलोंग करता है। सो ये जो subring का जो इंटरसेक्शन है ये क्या हो जाएगा, ये जो कंडीशन को ये सेटिस्फाई करता है, subring का जो कंडीशन है इसको सेटिस्फाई कर जाता है। सो अगर ये, ये जो कंडीशन है इसको सेटिस्फाई कर जाता है, so intersection i equal to one to n S I ये क्या हो जाएगा, ये खुद में एक ये subring हो जाएगा। Intersection i equal to one one to n S I is a subring of R. So हमने प्रूव कर दिया कि इसका जो इंटरसेक्शन है, ये जो रिंग का जितने भी subring है उनका जो इंटरसेक्शन है ये भी क्या हो जाएगा, एक subring हो जाएगा। सो मैंने आपको कम्प्लीटली ये जो subring का जो Proof है मैंने आपको बता दिया है, इसका जो Theorem का Proof है मैंने आपको कम्प्लीटली बता दिया है। अगर इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम है देन मुझे कमेंट करिए, मैं आपको इसका जो रिप्लाई है जल्दी दे दूंगा। So thank you students, please like and subscribe my channel. Thank you.